हवा पहाड को नहीं गिरा सकती, प्रलोबन उस विक्ति को नहीं छू सकता, जो जागरुक, मजबूत और विनम्र है, जो स्वयम पर नियंतरन रखता है और नियमों का पालन करता है। ध्यान तुम्हें जागरुक, मजबूत और विनम्र बनाता है क्योंकि वे तुम्हें तुम्हारे वास्त्विक सुरूप का पहला अनुभव देता है तुम ना तो शरीर हो, ना ही मन, तुम शुद साक्षी चेतना हो और जब ये साक्षी चेतना छूती है, तो एक महान जागरुकता होती है जैसे एक सांप जो कुंडली मार कर बैठा था और अचानक खुल जाता है जैसे कोई सो रहा था, उसे जंचकोर कर जगा दिया गया अचानक एक महान जागरुकता अंदर होती है पहली बार तुम महसूस करते हो कि तुम हो पहली बार तुम अपने अस्थित्व की सच्चाई को महसूस करते है और निश्यत रूप से ये तुम्हें मस्बूत बनाता है तुम अब किसी कमजोर पेड की तरह नहीं हो, जिसे कोई भी हवा गिरा सकती है अब तुम एक पहाड की तना हो, जिसके पास एक नीव है, खुद की जड़े है तुम जागरोख हो जाते हो, मस्बूत हो जाते हो और फिर भी विनम्र रहते है ये शक्ती तुम्हारे अंदर कोई अहंकार नहीं लाती क्योंकि तुम जानते हो कि वही साक्षी आत्मा हर किसी में मुझूद है यहां तक की जानवरों, पक्षियों, बोदों और पत्रों में भी प्रणाव क्योंकि तुम्हारे अंदर क्योंकि तुम्हारे अंदर किसी में मुझ।